Good morning to all my dear students of class UKG. Today I am here to teach you all the subject English. Open your English cursive letter book, page number 92. Last class में मैंने आप लोगों को इंग्लिश कर्सिव लेटर आर लिखना सिखाया था। Are for rabbit. हम सबको पता है इंग्लिश अल्फाबेट में आर के बाद आता है S. S for spoon, spoon means चम्मच। S for sun, sun means Suraj. S for sunflower. ठीक है, तो आज हम कर्सिव लेटर एस लिखना सीखेंगे। कर्सिव स्मॉल लेटर एस लिखना आज हम लोग सीखेंगे। सो, आप लोग सबसे पहले आज की डेट राइट करेंगे 24/1/2022। पेज नंबर 92 पे लिखेंगे सी डब्ल्यू यानी कि क्लास वर्क। चलिए स्टार्ट करते हैं। कर्सिव स्मॉल लेटर एस लिखने के लिए आपको सिर्फ इन दो ब्लू लाइन से मतलब होना चाहिए। हम एक लाइन को नीचे से ऐसे ऊपर ले जाएंगे थोड़ी सी टेढ़ी, उसके बाद यही से इसको वापस ले आएंगे यहां तक और इसी को ऐसे ऊपर ले जाएंगे। फिर से देखते हैं, हम एक लाइन को ऐसे ले जाएंगे ऊपर, इसी लाइन को वापस ले आएंगे, इसको क्लोज करेंगे, फिर यही से वापस ले जाएंगे ऐसे। सबसे पहले आपकी बुक में जो डॉट्स बने हैं आप उस डॉट्स को कंप्लीट करेंगे। फिर आप लोग बची हुई ब्लैंक स्पेसेस में पेंसिल से लिखेंगे। देखते हैं, हमने यहां से स्टार्ट किया, ये लाइन हम ऊपर ले गए, इसी लाइन को हम वापस ले आके इसको जोड़ देंगे। जोड़ने के बाद यही से वापस ले जाएंगे ऊपर। ये है हमारा cursive small letter S, S for spoon. ये एस आप लोग लिखेंगे, प्रैक्टिस करेंगे पेज नंबर 92 पे। ये आपका क्लास वर्क है। पेज नंबर 93 आपका होमवर्क है, ये आपको होमवर्क में कंप्लीट करना है। और पेज नंबर 94 एंड 95 ये दोनों पेजेस भी आपके होमवर्क हैं। इसमें आपको कर्सिव स्मॉल लेटर ए से एस तक लिख के प्रैक्टिस करना है अपनी बुक में। इसके अलावा आप लोग अपनी इंग्लिश की कॉपी में आज की डेट राइट करेंगे, लिखेंगे S W homework. Last class में मैंने आपको आर लिखना सिखाया था, आज एस लिखना सिखाया है। पहली लाइन में टू टाइम्स ऐसे लिखेंगे आर और टू टाइम्स लिखेंगे एस। उसके बाद इस पूरे पेज पे आप लोग स्मॉल कर्सिव लेटर आर और एस लिख के प्रैक्टिस करेंगे। जैसे ऊपर पहली लाइन में लिखा है वैसे ही आप लोग लिख के आर और एस पूरे पेज में प्रैक्टिस करेंगे। ये भी आपका होमवर्क है। तो आज का क्लास वर्क था पेज नंबर 92 और होमवर्क है आपके कर्सिव लेटर बुक का पेज नंबर 93, 94 एंड 95। अब आगे देखते हैं page number 96। Circle the first letter for the each picture. यहाँ पे कुछ पिक्चर्स बनी हुई हैं। पहले हमें ये देखना है कि ये पिक्चर किसकी बनी है और ये पिक्चर जिसकी बनी है उसके नाम की स्पेलिंग कौन से अल्फाबेट से स्टार्ट होती है। तो जिस अल्फाबेट से इनके नाम की स्पेलिंग स्टार्ट होगी उस अल्फाबेट को हम सर्कल कर देंगे। ये एक्सरसाइज इस तरह की हमने पहले भी करी है, सर्कल द फर्स्ट लेटर। ठीक है, तो पहली पिक्चर है आउल की। आउल की स्पेलिंग होती है ओ डब्ल्यू एल, आउल। तो आउल की स्पेलिंग में सबसे पहला लेटर क्या आया? ओ। तो हम यहाँ पे ओ को कर देंगे सर्कल। नेक्स्ट पिक्चर है रैबिट की, R A B B I T, rabbit. Rabbit की स्पेलिंग में सबसे पहला अल्फाबेट क्या है? आर। तो हम आर को कर देंगे circle. Next picture, next picture है इंक पॉट की। इसके अंदर इंक होती है। इंक पॉट की स्पेलिंग स्टार्ट होती है आई से। हम इंक पॉट कैसे लिखते हैं? ऐसे, इंक पॉट। तो आई से स्टार्ट हुई स्पेलिंग, तो हमने आई को सर्कल कर दिया। नेक्स्ट पिक्चर है मैंगो की। मैंगो की स्पेलिंग स्टार्ट होती है एम से, पहला अल्फाबेट एम, तो हमने यहाँ पे एम को कर दिया सर्कल। नेक्स्ट पिक्चर है स्पून की, एस फॉर स्पून। एस से स्टार्ट होती है स्पून की स्पेलिंग, तो हमने यहाँ पे लिखा, सॉरी, S P O O N spoon. तो सबसे पहले हमने लिखा एस, इसीलिए एस को करेंगे सर्कल। नेक्स्ट पिक्चर है क्वीन की। क्वीन की स्पेलिंग स्टार्ट होती है क्यू से, Q U double E N. तो पहला लेटर हमने लिखा Q, so Q for queen, इसीलिए हमने क्यू को कर दिया सर्कल। तो पेज नंबर 96 पे भी आप लोग लिखिएगा सी डब्ल्यू यानी कि क्लास वर्क और आज की डेट राइट करिएगा। इसी सेम तरीके से यही एक्सरसाइज पेज नंबर 97 पे दी है। ये आपका होमवर्क है, इसे आप लोग खुद करेंगे। मैं एक बार समझा देती हूँ। पहली पिक्चर है ऑरेंज की, ओ फॉर ऑरेंज। ऑरेंज की स्पेलिंग किससे स्टार्ट होती है? ओ से। तो आप लोग यहाँ पे ओ को कर देंगे सर्कल। नेक्स्ट पिक्चर रैबिट, अभी मैंने समझाया था आर फॉर रैबिट, इसीलिए यहाँ पे आर को हम कर देंगे सर्कल। नेक्स्ट पिक्चर है मून की यानी कि चांद की। मून की स्पेलिंग स्टार्ट होती है एम से, एम फॉर मून, तो हम यहाँ पे एम को कर देंगे circle. Next picture is of hen. अगली पिक्चर है हेन की। हेन की स्पेलिंग स्टार्ट होती है एच से, आप यहाँ पे एच को कर देंगे सर्कल। नेक्स्ट पिक्चर स्पून की, अभी मैंने समझाया स्पून और क्वीन, यहाँ पे आप एस को सर्कल करेंगे और यहाँ पे क्यू को। तो आपका पेज नंबर 92 और 96 है क्लास वर्क, 93, 94, 95 और लास्ट पेज नंबर 97 आपका होमवर्क है। और जो कॉपी में मैंने आपको बताया आर और एस लिखना प्रैक्टिस, वो भी आपका होमवर्क है। तो आज की क्लास हमारी इंग्लिश की यहीं पे फिनिश होती है। That's all for the today's class. Thank you very much.